So hello friends, welcome back again with a fresh new video. अगर आपका एज 18 साल है या उससे कम है, आज मैं आपको height growth के ऊपर कुछ टिप्स बताऊंगा जिसे अगर आप फॉलो करते हो आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। 18 साल है या उससे कम उम्र, मतलब ये उम्र बेस्ट होता है height growth के लिए बेस्ट। एंड अगर इस उम्र में आप मेरा टिप्स को फॉलो करते हैं आपको अच्छा रिजल्ट्स मिलना ही है। एंड अगर आपका एज 18 साल से ज्यादा है, आपका एज 25 साल तक है, आप इस रेंज में भी, इस एज में भी अपना height को बढ़ा सकते हो। लेकिन अगर आप अपने आप को कंपेयर करेंगे किसी 16 साल के बंदे के साथ तो आपका height growth उतना स्पीड नहीं होगा। height आपका भी बढ़ेगा, 18 साल के बाद height बढ़ता है, लेकिन एक बंदा जिसका एज है 16 साल, आप उसका उतना स्पीड से height नहीं बढ़ा सकते हो, लेकिन आप भी अच्छा खासा height बढ़ा सकते हो। तो आज जो टिप्स बताऊंगा उसको ध्यान से सुनना, वीडियो को एंड तक देखना। एंड जिनको भी height बढ़ाने के लिए मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है, फिर आप मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करो। मैं प्रोवाइड करता हूं online training through WhatsApp chat facility, मतलब ये ट्रेनिंग ऑनलाइन ट्रेनिंग है, ठीक है। एंड ट्रेनिंग का चार्जेस बहुत ही लो है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हो। सो नंबर वन टिप्स क्या है, आपको डेली सिक्स मील्स लेना है। आपको ट्राई करना है कि मैं एवरी थ्री मील्स में खाना खाऊंगा। खाना कैसा होना चाहिए, बैलेंस्ड फूड होना चाहिए। आप अपना पेट के अंदर कुछ भी डाल नहीं सकते हो, आप बाहर का गंदा चीज नहीं डाल सकते हो, आप ऑयली फूड्स, मीठा चीज ये सब डाल नहीं सकते हो। इससे आपका height growth उल्टा रुक जाएगा। आपको हेल्दी न्यूट्रिशियस मील लेना है, सही फूड्स खाना है, डेली आपको सिक्स मील्स लेना है एवरी थ्री आवर्स, आपको height growth में बहुत ज्यादा फायदा होगा। सो सेकेंड टिप्स क्या है, आपको डेली पांच ऐसा फूड्स लेना है जिसमें हाई प्रोटीन पाया जाता है, जैसे कि chicken, fish, eggs, paneer, milk, soya chunks, फिर आपका दाल, राजमा। तो ये सब फूड्स आपको अपना डाइट में लेना है। एंड ट्राई करो कि हर एक मील में आपका प्रोटीन जरूर हो। सो थर्ड टिप्स क्या है, आपको फल एंड सब्जी से दोस्ती करना है। मैं देखता हूं जो बच्चे रहते हैं उनको सब्जी पसंद नहीं होता है, फल पसंद नहीं होता है, तो उससे क्या होगा, आपका बॉडी को विटामिन्स एंड मिनरल्स नहीं मिलेगा, आपका बॉडी को एनफ फाइबर नहीं मिलेगा। इससे क्या होगा, आपका height growth रुक जाएगा। तो आपको ये चीज समझना पड़ेगा कि ये मेरा दोस्त है height growth का, एंड उससे आपका इम्यूनिटी भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। तो आप different type of fruits vegetables जरूर ऐड करें। हर एक सब्जी का, हर एक फल का एक इंपॉर्टेंस है, हर एक सब्जी का, हर एक फल का अपना अपना इंपॉर्टेंस है। तो जब आप different types of fruits and vegetables खाएंगे तो आपका बॉडी को different types of vitamins and minerals मिलेगा, जिससे आपका बॉडी height को ग्रो कर पाएगा एंड आपका बॉडी बहुत ज्यादा स्वस्थ रहेगा। चौथा टिप्स क्या है, डेली आपको डेढ़ घंटा एक्सरसाइज करना है। जिनका लाइफस्टाइल सेडेंटरी है, जो ज़्यादा बैठे रहते हैं, उनका मेटाबॉलिज्म स्लो होता है। तो जो रेगुलर एक्सरसाइज करता है उसका मेटाबॉलिज्म अच्छा रहता है, बॉडी का फैट परसेंटेज डाउन रहता है एंड एचजीएच लेवल हाई रहता है and body good hormones release करता है। तो आपको डेली डेढ़ घंटा एक्सरसाइज करना है। डेढ़ घंटा एक्सरसाइज में क्या क्या रहना चाहिए? आपका रनिंग रहना चाहिए, स्किपिंग, फिर आपको वेट ट्रेनिंग जरूर ऐड करना है। इससे आपका मसल स्ट्रांग होता है, मसल्स का साइज बढ़ता है, साथ ही साथ आपका बोन डेंसिटी इंप्रूव होता है। जब आप वेट ट्रेनिंग करते हो तो इससे आपका बॉडी में बहुत सारा ही फायदा होता है। एंड मुझे पता है जो लोग 18 साल के हैं या उससे कम उम्र के हैं, ये लोग जिम नहीं जाते हैं, बट अगर आप जिम जा सकते हो तो बहुत अच्छा चीज़ है। एंड जिम में जाके आपको वेट से प्यार करना है, उससे दुश्मनी नहीं करना है। आपको ईगो नहीं दिखाना कि मैं जाके बहुत भारी वजन उठाऊंगा। आप उतना ही वेट उठाओ जिसमें आप इजीली 12 से 15 रेप्स लगा पाओ। अगर वेट से दुश्मनी करेंगे तो आप वेट से कभी भी जीत नहीं पाएंगे, उससे आप इंजर्ड हो जाएंगे, आपका ग्रोथ प्लेट फ्यूज हो सकता है। बट अगर आप वेट को सही तरीके से लगाएंगे, प्रॉपर टेक्निक से लगाएंगे, टेक्निक होता है, अगर आप टेक्निक को सीख लेंगे तो उससे आपका एचजीएच लेवल बहुत हाई रहेगा, बोन डेंसिटी अच्छा रहेगा एंड प्रोटीन सिंथेसिस आपका बॉडी में बढ़ता है एंड जो भी आप खाना खाओगे आपका बॉडी में लगेगा जरूर। अब मैं आपको नेक्स्ट टिप्स बताऊंगा। देखो, आपका उम्र कम है, आपको बाहर का खाना खाने का बहुत मन करता है, आपको बाहर का समोसा मन करता है, बड़ा पाव खाने का बड़ी मन करता है, चाइनीज फूड्स आपको बहुत पसंद है, मैं मान रहा हूँ। तो आप ये सब खाओ, लेकिन 20 दिन में एक बार, महीना में दो बार, बस इतना ही। आपको डेली ये सब नहीं खाना है। जब भी आपको कुछ स्वादिष्ट, आपको कुछ टेस्टी खाने का मन कर रहा है तो आप उस टाइम ड्राई फ्रूट्स खाओ। ड्राई फ्रूट्स, उससे क्या होगा, आपका टंग को अच्छा लगेगा, उसका टेस्ट भी अच्छा रहता है। साथ ही साथ आप रोस्टेड चना, मूंगफली, ये सब खाओ, इसका सलाद बना के खाओ। तो जब आप हेल्दी चीज अपना डाइट में लेंगे इंस्टेड ऑफ बाहर का जो खराब चीज होता है, तो उससे आपका बॉडी को फायदा होता है एंड उसी से आपका बॉडी ग्रो करता है एंड आपका बॉडी होम्योस्टेसिस मेंटेन करता है, जो height growth में बहुत ज़्यादा फायदा करेगा आपको। अब जो मैं आपको नेक्स्ट टिप्स बताऊंगा, इस चीज़ को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, आपको ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। आप पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई बहुत अच्छा चीज़ होता है, लेकिन उसको एंजॉय करो। आप रेगुलर बेसिस पे पढ़ाई करते रहो। अगर आप साल भर नहीं पढ़ेंगे एंड अचानक 2-3 महीना बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे तो इससे आपका बॉडी पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। हर चीज़ का एक रूटीन बनाओ, खाना खाने का एक टाइम टेबल बनाओ, पढ़ने का टाइम टेबल बनाओ, खेलने कूदने का एक टाइम टेबल बनाओ, एक्सरसाइज करने का टाइम टेबल बनाओ, टीवी देखने का एक टाइम टेबल बनाओ। तो सबसे पहले आपको मॉर्निंग में जल्दी उठना है, तब जाके सारा चीज़ आपका टाइम टू टाइम होगा। अगर आपका टाइम टेबल गड़बड़ा जाएगा तो ना आप छः मील्स ले पाओगे, ना आप एक्सरसाइज कर पाओगे, ना आप ढंग से पढ़ाई कर पाओगे, ना स्कूल का होमवर्क होगा, एंड आपका स्टडीज भी खराब होगा। तो अगर आप एक रूटीन सेट करते हो तो आपको कितना फायदा होगा आप ये चीज सोचो। डिसिप्लिन बहुत जरूरी है एंड जब आपके अंदर डिसिप्लिन आ जाएगा तो फिर आपको कोई भी रोक नहीं सकता है। अब मैं जो आपको नेक्स्ट टिप्स बताऊंगा, इसको मैंने बहुत ज़्यादा नोटिस किया है। बॉडी में एच जी एच लेवल का कम होना, फिर ज़्यादा सनलाइट नहीं लेते हैं, फिर नी, नी में प्रॉब्लम रहता है, नॉक नी, फिर पोस्चर खराब रहता है। तो इसका मतलब ये कि आपका बॉडी फिटनेस नहीं है। आपको एक फिटनेस लाइफस्टाइल अपनाना है एंड फिटनेस लाइफस्टाइल को अपनाने के लिए जितना भी मैंने आपको टिप्स बताया, इनको फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए अपने आप को शांत रखने के लिए एंड अपना माइंड को सही करने के लिए, माइंड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है बिकॉज यही सिग्नल भेजता है आपका बॉडी को कि height ग्रो करो, ज़्यादा ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन बनाओ, अच्छे से डाइजेशन करो, यही सिग्नल भेजता है। बट अगर आपका माइंड सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, वो डिसबैलेंस हो रहा है, तो उसको शांत करने का जरूरत है। शांत करने के लिए आपको मेडिटेशन करना बहुत जरूरी है। तो आप सुबह पाँच मिनट दस मिनट मेडिटेशन करो, सोने से पहले मेडिटेशन करो एंड स्लीप, स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली आपको आठ घंटे का क्वालिटी स्लीप लेना है। तो जब आप मेडिटेशन करते हो तो आपका दिमाग शांत होता है, नींद गहरा होता है एंड जब नींद गहरा होगा तभी आपका height बढ़ेगा बिकॉज सोते वक्त ही आपका height बढ़ता है। एंड हम लोग क्या, क्या करते हैं, पानी को बहुत ज़्यादा नेग्लेक्ट करते हैं, वाटर। एंड जो हमारा बॉडी है ये 65 टू 70% पानी से बना हुआ है। तो अगर आप सही ढंग से पानी नहीं पियेंगे, टाइम टू टाइम पानी नहीं पियेंगे, डेली आपको चार से पाँच लीटर पानी पीना ही है। जब आप पानी पियेंगे तो आपका खाना हजम होगा, आप इतना खाना खा रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं, तो आपको रिजल्ट्स मिलना जरूरी है। लेकिन जितना भी प्रोसेस है, हर एक प्रोसेस के लिए पानी का रिक्वायरमेंट है। तो अगर आप पानी कम पियेंगे तो हर चीज़ स्लो डाउन हो जाएगा। एंड क्या आप चाहते हो कि आपका height growth जो प्रोसेस है ये स्लो डाउन हो जाए, तो डेली मिनिमम चार से पाँच लीटर एंड मैक्सिमम पाँच से छः लीटर इतना पानी आपको जरूर पीना चाहिए। एंड जो लोग पढ़ाई करते हैं, जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, इनको पानी ज़्यादा पीना चाहिए। अब मैं आपको लास्ट टिप्स बताऊंगा। सोने से पहले दूध जरूर पीना। कितना दूध? 400 हंड्रेड एम एल मिल्क एंड उसमें ASHWAGANDHA, shilajit, GOKHRU, safed musli, शतावरी, ये सब जरूर ऐड करना। बिकॉज जब आप इन सप्लीमेंट्स को ऐड करते हो दूध के साथ तो ये चमत्कारी वे से काम करता है आपका बॉडी में एंड आपको height growth में बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। और कुछ मैं आपको सप्लीमेंट्स के बारे में बताना चाहता हूँ, जैसे कि WHEY PROTEIN, क्रिएटिन आपको जरूर ऐड करना चाहिए। WHEY PROTEIN बहुत अच्छा होता है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है बिकॉज WHEY PROTEIN दूध से बना होता है एंड ये एक ऐसा प्रोटीन है जो आपका बॉडी इजीली डाइजेस्ट कर लेता है एंड आपका बॉडी को तुरंत मिलता है। एंड क्रिएटिन, क्रिएटिन इसलिए मैं कह रहा हूँ बिकॉज आप घर पर बॉडी वेट ट्रेनिंग करेंगे, जिम जाएंगे तो आपको स्ट्रेंथ चाहिए, तो स्ट्रेंथ बढ़ाने में क्रिएटिन बहुत अच्छा फायदा करता है एंड साथ ही साथ आपका रिकवरी बहुत अच्छा होता है। तो मैंने आपको ये सब टिप्स दिया, और भी ढेर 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 सारा टिप्स है जो मैं आपको दे सकता हूँ, लेकिन ये सब बेसिक था जिसको आपको स्टार्ट करना चाहिए।
एंड फॉलो करो, आगे जाकर आपको और भी टिप्स मिलते रहेगा, बिकॉज मैं इस चैनल में height growth के ऊपर वीडियोस डालता हूं, तो अगर आप वीडियोस को रेगुलरली फॉलो करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace, bye, take care, love you.